हेलो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब टैनल मिशन बोडियम दोर पीस में फ्रेंड्स पिछले वीडियो में हम लोग देखे तेरा सायनिक अभी किरिया और समी का रान के नोट्स यानि जो इनपोर्टेंट जो पॉइंट था उस वीडियो में हम लोग क चुके थे जो अपके जो केमस्ट्री का फर्स एफटर है क्लास्तेंट का तेरा सायनिक अभी कि दिया है और समी करण का मुलग इनपोर्टेंट जो पॉइंट्स होता है उसको गभर कर चुक्त है इस वीडियो में हम लोग इनपोर्टेंट को सन को कभर करेंगे फ्रेंट प्रेस कर लें चलिए सब्सक्राइब करते हैं देखें जो पहला को सने सी ए ओ का समान नाम है सी ओ का समान नाम यानि जेनरल नेम क्या होता है इसका चूना पत्थर होता है देखें नेश्व को सने स्वोडियम हाइडोजन कार्बोनेट एंटासीड का एक मुख संग घटक क्यो कीरल होता है उसका उत्तर जो होगा उट यह क्योंकि सोडियम हाइडोजन कार्बोनेट एक चार्य पदार्त है यह सीड को उध्यासिन कर देता बद्योशान है क्यों हसाइनिक अभिकिरिया में अभिकारक और उतपादों को किन भौवतिक अवस्थाओं में दरसाया जाता है रासायनिक अभिकिरिया में अभीकारक और उत्पादों को किन भारतिक अवस्थाओं में दर्साया जाता है तो इसका उत्तर होगा ठोस इसको करते हैं ड्रब भी यानि आई गैस जालिये बिलियन एक्यूफ हम लोग किसी से सुचित करते तो एक्यू के रूप में हम लोग करते हैं जो कोशन धरा सायनिक अविकिरिया में अविकारक और उत्पादों को किन-किन भावतिक अवस्थाओं में दर्शा जाता है इसका एक ठोस द्रॉब गैस और जलिया वस्था एंजलिये विलियन में कि देखें नेश्ट कोशन है क्या होता है जब मैगनेसियम रिबन को वायू की उपस्तिती में जलाया जाता है तो इसका उतर होगा यह सफेद रंग का मैगनेसियम ऑक्साइड बनाता है क्या होता है जब मैगनेसियम रिबन को वायू की उपस्तिती में जलाया जाता तो इसका यह सफेद रंग का मैगनेसियम आकसाइड बनाता है देखें जो नेस्ट को सन्य को स्वासन को उसमा छेपी अभी किर्या क्यों कहते हैं कारण दिजिए तो देखें इसका एंसर होगा स्वासन किरिया जो हमारे कोशिकाओं में नियंतरित होती है यह एक परकार की उसमा छेपी अभिकिरिया है भोजन से प्राप्त हाइडरो कार्वो हाइडरेट तूटने के बाद गुलकोच में बदल जाता है जो स्वासन का स्वासन अभिकिरिया में ऑक्सिजन के साथ मिलकर हमें उर्जा परदान करता है चुकि उसमा छेपी अभिकिरिया में भी उर्जा निकलती है इसलिए स्वासन को उसमा छेपी अभिकिरिया कहते है इस कोशन को फिर से रिपीट करते है देखें जो कोसन है स्वासन को उसमाच्छेपी अभीकिरिया क्यों कहते हैं कारण देजिए तो इसका एंसर क्या है वगा स्वासन किरिया जो हमारी कोशिकाओं में नियंतरित होती है यह एक परकार की उसमाच्छेपी अभीकिरिया है भोजन से प्राप्त हाइडरो कार्वो हाइडरेट तूटने के बाद गुलकोच में बदल जाता है जो स्वसन अभिकिरिया में ऑक्सिजन के साथ मिलकर हमें उर्जा परदान करते हैं चुकि उसमा 6 पी अभिकिरिया में भी उर्जा निकलती है इसलिए स्वसन को भी उसमा 6 पी अभिकिरिया भी कहते हैं देखे जो नेश्ट है उस अभिकिरिया का नाम बता है जिसमें 2 या 2 से अधिक अभिकारक मिलकर एक एकल उत्पाद बनाते हैं इस अभिकिरिया का एक संतुलित समिकरन दिए उस अभिकरिया का नाम बता हैं जिसमें दो याद दो से अधिक अभिकारक मिलकर एक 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 उत्पात बनाते हैं इस अभिकरिया का एक संतुलित सनफूलित जो समीकरण देना तो क्या हो सकता है C plus O2 अभिक्रिया सी ओटू यह जो है यह संतूलित है इसका एक्जाम्पल हो सकता है चलिए इस को सन को फिर से रिपीट करते हैं उस अभिकरिया का नाम बता है जिसमें दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकल एक एककल वत्पाद बनाते हैं इस अभीकिरिया के संतुलित समीकरन निक है तो इसका जो समीकरन होगा सी पलस ओटू अभीकिरिया सी ओटू चलिए हम नेश्ट कोशन देखते हैं देखे जो नेश्ट कोशन है वसा युक्त अथ्वा तैली ए खाद समयगरी को लंबे समयट तक रखने के लिए पैकिंग थाली में कौन सी गैस से युक्त किया जाता है और क्यों इसका एंसर क्या होगा थैली से अक्सिजन को हटा कर नाइट्रोजन युक्त किया जाता है इसमें उपचयन की संभावना खतम हो जाती है और थैली में रखे पदार्थ विक्री गंदिता नहीं होती है देखे जो कोशन है कोशन को फिर से पढ़ते हैं वसा युक्त थवा थैली खाद समागरी को लंबे समय तक रखने के लिए पैकिंग थैली में कौन सी गैस से युक्त किया जाता है और क्यों इसका एंसर हो गया थैली से अक्सिजन को हटा कर नाइट्रोजन मतम हो जाती है और थैली में रखे पदात विक्रित गंधित हो जाते हैं यानि नहीं होते हैं नहीं वह पाते हैं जो इसमें अक्सिजन को हटा कर हम लोग नेट्रोजन घस भर देंगे तो विक्रित गंधिता नहीं होगी चाहिए नेस्ट को सने वसा युक्त अथ्वा थैली खाद समागरी ओके उपचैन से इन में कौन से गुन आते हैं दिसका आन्सों का वे विक तत्वीद गन्धित हो जाते हैं उपचैन के फाट चैन की गती धीमी करने के लिए दो महत्तपर उपाय लिखें जिसका उतर होगा एक नमबर में विधूत रोधी बरतन में रखने से उपचयन की गति हो जाती है और दो नमबर में थैली से ओक्सिजन को हटा कर नाइट्रोजन युक्त करने पर उपचयन की संभावना खतम हो जाती है पहला जो पॉइंट होगा वायू रोधी बरतन में रखने से उपचयन की गति कम हो जाती है और दो नमबर में निकेंगे हम लोग थैली से ओक्सिजन को हटा कर नाइट्रोजन युक्त करने से उपचयन की संभावना खतम हो जाती है कती है चले जो नेश्ट कोशन देखते हैं हम लोग दिएकें और क्याव में दीचाओ नाम लिखी यई जिसमें अभिकारक के बीच आयनों का आधान परदान होता है इस नितृभी श्थापन लिख सकते किस कैसे तो जिसमें अभिकारा के बिच आयोनो का आधान परदान होता है हम लोग उसे का बोलते हैं तो दूई बिस्थापन अभिकिरिया बोलते हैं चलिए जो नेश्ट को सने दखी है रसाइनिक अभिकिरिया किसे कहते हैं तो इसका एंसर गा ऐसी प्रकिरिया जिसमें नए में गुन वाले पदार्त का निर्मान होता है और रासाइनिक अभिकिरीया कालाता हि जैसे दूद से दहीं बनना लुए पर जंग लगना जैसे दूद से दहीं का बनना और लोहे में जंग लगना चलिए नेष्क कुसर्ण देखते हैं हम लोग देखे जो नेष्क कुसर निए रसाईनिक अभिक्रिया को संखेतों अथ्वा सुतरों के माधयम से ढ़र किया जाता है तो इसे रसाईनिक समिकरन कहते हैं तो इसका अंसर होगा जब किसी रसायनिक अभिकिर्याक को संकेतों अथ्वा सुत्रों के माद्यम से व्यक्त के जाता है तो इसे रसायनिक समिक्रां कहते हैं उधारन के तोर पे 2H plus O तो क्या बनेगा है एच टू ओ एच टू बनेगा है अगर अगर आप लोग पसंद आ तो लाइक कर दे और आप लोग 21 में ग्याम देने वाले हैं 2021 में इस चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल को अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें चले मिलते हैं इस वीडियो में